Good afternoon everybody. आज का हमारा टॉपिक रहेगा adjectives, AZAD HIGH SCHOOL से, and I am Balwant Singh Mandla आपके लिए ये ADJECTIVE चैप्टर लेकर के आया हूँ। टॉपिक पे इस पे बात करेंगे आज। तो let us start. Adjectives होते क्या हैं? Adjectives are the words or clauses that show the quality of a noun or a pronoun or provide some additional information about them. विशेषण वो शब्द होते हैं या क्लॉजेस होती हैं जो किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता को प्रकट करती हैं या उनके बारे में कुछ अतिरिक्त सूचना देती हैं। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए रे राम इज ब्रेव, राम बहादुर है। Brave is the objective adjective. Ram के लिए जे आया विशेषता राम की कर रहा है। Ram is a noun and brave is a adjective. तो राम इज ब्रेव, राम बहादुर है। तो ये ब्रेव जो है that is the quality of Ram, ये क्वालिटी ऑफ राम की है और राम क्या है, नाउन है। इसी तरह से सेकंड एग्जाम्पल में चलें, she was clever, वो चालाक थी। Clever is the adjective word that qualifies the noun or a pronoun, जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता प्रकट करता है। तो शी जहां पे हमारे पास क्या शब्द है, प्रोनाउन शब्द है, तो उसके लिए शी की जो क्वालिटी है वो क्या है, क्लेवर। तो इसलिए क्लेवर जो है that is the adjective word. The mangoes are ripe, mango जहां पे नाउन है और राइप जहां पे ADJECTIVE वर्ड है। Ujjaini is an ancient city, ancient जहां पे क्या है, ये आपका आ गया प्राचीन। उज्जैनी एक प्राचीन शहर है, तो ये क्वालिफाई कर रहा है एनिसेंट जो है, जो विशेषता किसकी, उज्जैनी सिटी की कर रहा है, ठीक है। तो ये नाउन की विशेषता प्रकट कर रहा है। Butterflies are colourful, butterfly noun है और कलरफुल हमारे पास ADJECTIVE वर्ड है। The weather was bad, भाई गुड क्वालिटीज भी आती हैं, बैड क्वालिटीज भी आती हैं, मीन आपने उनका क्वालिटी ऑफ नाउन और प्रोनाउन देना है, right. So butterflies are colourful, the weather was bad, मौसम खराब था।
आगे देखते हैं सेवंथ में, Aman is my brother who plays with you. Aman मेरा भाई है जो आपके साथ खेलता है। अब देखें जहां पे who plays with you is a clause, who plays with you is a clause or you can say a part of the sentence. एक वाक्य का जी एक हिस्सा है, पार्ट है। तो हमने पहले लिखा हुआ है एडजेक्टिव में, इसकी जो डेफिनेशन है, डेफिनेशन में लिखा हुआ है adjectives are the words or clauses that show the quality of a noun or a pronoun or provide some additional information about them. So इसलिए हमारे पास who is the adjective word. ठीक है, अमन की वो पूरी की पूरी जो जो क्लॉज है जो उसकी विशेषता को बताती है। नेक्स्ट हमारे पास आता है he is Ram who is older oblique elder than I. देखिए जहां पे दो शब्द दिए हैं अब्लिक करके, एक ओल्डर है एक एल्डर है। अब ओल्डर और एल्डर में डिफरेंस क्या है? जब मैं कहूं कि राम मेरा बड़ा भाई है, ही इज राम, राम मेरा भाई है, बड़ा भाई है, ठीक है, तो इसमें कहते हैं who is elder than I, तब मैं कहूंगा एल्डर देन, क्योंकि राम मेरे ब्लड रिलेशन में है इसलिए मैं उसको बोलूंगा elder than I. He is Ram who is elder than I, क्योंकि मेरे ब्लड रिलेशन में है, मेरा बड़ा भाई है, इसलिए उसके लिए आता है एल्डर। अगर मेरा कोई, मानो मेरे स्कूल में राम मेरे स्कूल में एक टीचर है और वो मुझसे एज में, उम्र में बड़ा है, तो उसके लिए मैं क्या कहूँगा, he is Ram who is older than I. वो राम है जो मुझसे बड़ा है, उम्र में बड़ा है, राइट। तो जो ब्लड रिलेशन में होता है, फैमिली में होता है, वो एल्डर आता है और दूसरे के लिए हम लिखते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट पे चलते हैं जी, आपके एडजेक्टिव हो गए, तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। Eight type of adjectives are there. Adjective of quality, गुणवाचक विशेषण जिसको कहते हैं, जो गुण बताता है, ठीक है, गुणवाचक विशेषण। एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, परिमाणवाचक विशेषण इसको बोलते हैं। और एडजेक्टिव ऑफ नंबर, संख्यावाचक विशेषण। डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, संकेतवाचक विशेषण। इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव, प्रश्नवाचक विशेषण। डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव, वितरणवाचक विशेषण। प्रॉपर एडजेक्टिव, व्यक्तिवाचक विशेषण। और लास्ट में पोजेसिव एडजेक्टिव आता है, अधिकारवाचक विशेषण। Let us move next.
वन बाय वन इसको लेते हैं अब। एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, फर्स्ट जो है adjective of quality. The words that describe the quality of a noun or a pronoun are known as adjective of quality. वो शब्द जो नाउन या प्रोनाउन की क्वालिटी को शो करते हैं, बताते हैं, डिस्क्राइब करते हैं, तो उनको हम एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी कहते हैं। ऑफ व्हाट काइंड, इसमें ज्यादातर आता है what kind. He is a clever boy, what kind of boy, इससे क्वेश्चन बनता है व्हाट काइंड ऑफ बॉय। तो बॉय जो है क्लेवर है, clever is an adjective of quality. I saw a hungry boy, what kind of boy I saw, hungry boy. Hungry जहां पे क्या है, ये एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है। I saw a heavy box, मैंने एक भारी संदूक देखा, भारी बॉक्स देखा, तो हैवी जहां पे क्या है, एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी है। तो ये जो है, ये हमारे पास Sara is a smart girl, सारा एक स्मार्ट लड़की है, तो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी ये हमारे पास स्मार्ट है, ठीक है। What kind of girl Sara is, तो ये जहां पे क्वेश्चन बनता है। तो Rita is wise lady, what kind of lady is Rita, तो यहाँ पे लिखेंगे wise, what kind of lady is Rita, किस तरह की औरत है, तो व्हाट काइंड ऑफ के साथ ये होगा आपके ये सारे। तो इसमें clever, hungry, heavy, smart, wise, ये जो हमारे हैं ये एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी हैं। Next adjective of quantity. Quantity का मतलब ही होता है कितने, हाउ मच, हाउ मैनी, ठीक है, कितने। The words which describe the quantity, approximate quantity, mean वो शब्द जो क्वांटिटी बताते हैं कि कितनी क्वांटिटी है, संख्या कितनी है, अप्रॉक्सीमेट क्वांटिटी, लगभग इतनी क्वांटिटी, ठीक है। ऑफ नाउन और प्रोनाउन, या नाउन की संज्ञा की या सर्वनाम की, are known as adjective of quantity, वो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए some, little, all, whole, double, few, half, any, etcetera, right. तो फर्स्ट एग्जाम्पल इसकी लेते हैं, सेंटेंस में उपयोग करके इसका देखते हैं। I do not have much time, मेरे पास ज्यादा समय नहीं है, तो एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी क्या है, much. I have little faith in God, little जहां पे एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी। इसी तरह से बाकी वालों में देखें, he has taken half cup of milk, half जहां पे adjective of quantity. He had lost all his wealth, all. There is some milk in the jug, some mean adjective of quantity है, अप्रॉक्सीमेट क्वांटिटी के ऑफ नाउन और pronoun are known as adjective of quantity.
चलिए नेक्स्ट में चलते हैं। Adjective of numbers, adjective of numbers, how many, जहां एक प्रश्न आता है जो भी हम इसका देंगे उसका है हाउ मैनी, कितने number. A word which expresses the exact number of nouns, एक वो शब्द जो एग्जैक्ट नंबर ऑफ नाउन्स देता है कि इतनी संख्या है नाउन्स की, आर प्रोनाउन की, या किसकी, सर्वनाम की, एंड देयर पोजीशन, और उनकी पोजीशन में बारे में बताता है, and place in certain order, और एक सर्टन ऑर्डर में उसे लिखा जाता है, is called adjective of numbers. For example, उदाहरण के लिए लें, वन आर इसको फर्स्ट भी लिख सकते हैं, टू आर सेकंड, ईच हर कोई, नो कोई भी नहीं, सेवरल कई, ऑल सारे, सम कुछ, एटसेट्रा वगैरह वगैरह जैसे लेते हैं। फर्स्ट सेंटेंस इसका देखते हैं, a week has seven days, एक हफ्ते के सात दिन होते हैं, तो एग्जैक्ट नंबर ऑफ डेज दिए हैं। डेज जब वीक के सात दिन होते हैं तो एग्जैक्ट नंबर है दिया हुआ, तो इसलिए इसको कहेंगे कि seven is the adjective of number. There are ten person in a group, ten persons in a group, mean number of persons या नाउन्स या प्रोनाउंस दिए हैं तो exact number of noun और प्रोनाउन है, यही इसकी डेफिनेशन है एडजेक्टिव ऑफ नंबर की, right. Next, every poor needs job, हर जो निर्धन है उसे जॉब चाहिए, तो every is the exact number of nouns. There are no stories in this book, इस किताब में कोई कहानी नहीं है, कोई भी कहानी नहीं है, तो exact mean number of nouns are number of nouns, ठीक है, नंबर ऑफ एडजेक्ट नंबर्स इसमें दिए। तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। Difference between adjective of quantity and adjective of numbers क्या आते हैं, is that indefinite number of adjectives, जैसे इंडेफिनिट नंबर ऑफ adjectives क्या होते हैं, some, few, many etcetera, are used with countable nouns, ये काउंटेबल नाउन्स के साथ आते हैं। काउंटेबल नाउन्स मीन जिनको हम गिन सकते हैं, जो गिने जा सकते हैं, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फिफ्टी, ठीक है। तो whereas adjective of quantity जो आते हैं उसमें some, few, many etcetera are used with uncountable nouns, तो उनको अनकाउंटेबल नाउन्स जिनकी गिनती ना हो, अनकाउंटेबल नाउन के साथ आते हैं। जैसे I drank some water, adjective of quantity है। I have bought some butter, adjective of quantity some.
है जो बोल्ड में दिया, रेड में दिया। Have you got enough money, adjective of quantity है। इसी तरह से फोर्थ में चलते हैं, some people are standing there, कुछ लोग वहाँ खड़े हैं, एडजेक्टिव ऑफ नंबर है। There are some grapes in the fridge, adjective of number है। There are many boats in the sea, समुद्र में बहुत सारी किश्तियाँ हैं, एडजेक्टिव ऑफ नंबर मैनी जो दिया है दैट इज। नेक्स्ट हम चलते हैं तो जहाँ पे है exact number of exact number, countable number और अनकाउंटेबल नंबर के साथ, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं अगली स्लाइड पे देखते हैं। डिमॉन्स्ट्रेटिव adjectives कौन से होते हैं जे बिच के साथ, जैसे the words that are used to point out specific person or things are called demonstrative adjectives. वो शब्द जो पॉइंट आउट करते हैं स्पेसिफिक पर्सन को या किसी चीज को, वस्तु को, उनको हम क्या कहते हैं? डिमॉन्स्ट्रेटिव, डिमॉन्स्ट्रेटिव संकेतवाचक विशेषण जिसको कहते हैं। उदाहरण के लिए लें, for example this, that, these, those, latter, former. This जे, दैट वो दूरी पर हो, दीज जे जो पास चीज हो, दोज जो दूरी पे चीज हो, लेटर बाद वाला, फार्मर पहले वाला, सच एटसेट्रा जी शब्द आते हैं। जैसे हम पहला इसका एग्जाम्पल लें, आई हेट सच थिंग्स, मैं ऐसी चीजों से नफरत करता हूँ। तो I hate such things, such जहां पे क्या आ गया? डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। सेकंड में आता है the former presentations of the lecture was good. The former mean पहले वाली presentations of the lecture was good, तो पहले वाली जो प्रेजेंटेशन थी लेक्चर की वो बड़ी अच्छी थी। तो फार्मर जहां पे आता है demonstrative adjective. The latter option will cost us a lot, latter जो ऑप्शन है वो हमें कास्ट ज़्यादा करेगी, उसकी ज़्यादा कीमत भरनी पड़ेगी। तो इस तरह से भी करके देखिए, which things you hate, I hate such things. What type of things you hate, I hate such things. फिर which type of presentation, which पर type of presentation was good, तो ये आएगा इसका answer the the former presentation of the lecture was good. फिर आएगा which option will cost us a lot, तो यहाँ आएगा the latter option will cost us lot. तो इसी तरह से नेक्स्ट चलते हैं अगली स्लाइड पे, difference between demonstrative adjectives and demonstrative pronoun. Demonstrative adjective और डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन जो हमने पिछली स्लाइड में, पिछले वीडियो में आपको दिखाए थे, आपने अच्छी तरह से उनको पढ़ा होगा। डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन क्या है, तो वही उनको आपने रिवाइज करना है, कहाँ आते हैं, कहाँ इनको यूज करते हैं, तो वहाँ से भी उसको भी अच्छी तरह से लर्न करें, याद करें, तो ये आपके लिए फिर इजी हो जाएगा। तो देखते हैं इनका।
अब आता है जहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेटिव ADJECTIVE और डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, ठीक है, इनमें अंतर क्या है, भेद क्या है। देखिए जहां पे दिस कार इज एक्सपेंसिव, ये कार महंगी है, एक्सपेंसिव है। दिस इज माई कार, तो डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन में आता है दिस इज माई कार। तो यहाँ दिस और दिस जो है ये डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन में आता है और दिस जो है ये डिमॉन्स्ट्रेटिव ADJECTIVE में आता है। दीज बुक्स आर माइन, ये डिमॉन्स्ट्रेटिव ADJECTIVE है और दीज आर माई बुक्स ये डिमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन है। ठीक है, ये मेरी किताबें हैं, दीज आर माई बुक्स, ये किताबें मेरी हैं। इज दैट बाइक यूअर्स, वो क्या वो बाइक आपकी है, तुम्हारी है। तो is that bike, is that your bike, क्या वो आपकी, मीनिंग दोनों के सेम आ रहे हैं। तो जहाँ पे इनको अलग-अलग तरीका है ये इनका डिफरेंशिएट करने का। तो नेक्स्ट चलते हैं हम आगे। हमारे पास फिफ्थ जो आता है वो है हमारे पास इंट्रोगेटिव ADJECTIVE, प्रश्नवाचक विशेषण। प्रश्नवाचक वाचक विशेषण क्या होता है? The words that are used with noun to ask questions are called interrogative adjectives. वो शब्द जो नाउन के साथ, the words that used with noun, वो शब्द जो नाउन के साथ मिल करके आस्क क्वेश्चंस, प्रश्न पूछते हैं, आर कॉल्ड इंटरोगेटिव ADJECTIVES. उनको क्या कहते हैं? इंट्रोगेटिव प्रश्नवाचक विशेषण कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए what, which, whose. What colour is his car, उसकी कार का कैसा रंग है, तो व्हाट जहां पे आया। Which shirt would you like to buy, आप कौन सी शर्ट, अ, खरीदना पसंद करोगे, विच शर्ट, ठीक है। Whose books are there, whose books are there, तो इंट्रोगेटिव ADJECTIVE है। Whose pens are you using, तुम किसका पेन इस्तेमाल कर रहे हो, तो इंट्रोगेटिव ADJECTIVE है। तो ये जो बोल्ड में दिए हैं these are the interrogative adjectives. चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम, difference between interrogative adjective and interrogative pronoun. Interrogative adjective और इंट्रोगेटिव प्रोनाउन में अंतर क्या आता है, तो आओ देखते हैं। इंट्रोगेटिव ADJECTIVE का पहले देखें। Interrogative adjective ask a question and describe a noun. Interrogative adjective जो है वो एक प्रश्न पूछता है और, और डिस्क्राइब करता है नाउन को। जैसे इसकी एग्जांपल्स दी हैं, विच कलर लुक्स बेटर, कौन सा रंग अच्छा लगता है। Which boy is your son, कौन सा आपका बेटा है। हुज हाउस इज दैट, वो किसका घर है। राइट। अब इसके बाद चलते हैं इंटेरोगेटिव प्रोनाउन। इसमें क्या आता है, interrogative pronoun Ask a question but stands alone mean does not describe a noun. Interrogative pronouns जो हैं ये सिर्फ क्वेश्चन पूछते हैं और अकेले रहते हैं, mean it does not describe a noun, ये नाउन को डिस्क्राइब नहीं करते हैं। तो एग्जाम्पल्स इसके नीचे हैं। Which is your favourite colour, आपका कौन सा कलर फेवरेट है, प्रिय है। Which of these rulers is yours, इनमें से कौन सा रूलर आपका है। हुज बाइक इज दैट, वो किसकी बाइक है। तो ये जहां पे आता है इनका difference between interrogative adjective and interrogative pronoun. When you will read it again and again, practice it again and again, it will be bore in your mind. जब आप बार-बार इसका अभ्यास करेंगे तो इजीली आप कीजिए बैठ जाएंगे। पढ़ें, लिखें, अभ्यास करें तो ये बड़ा इजी है। नेक्स्ट हमारे पास आता है distributive adjective. A word used to refer to each and every person or thing is called distributive adjective. A word used to refer to each and every person, each and every person or thing, या तो हर व्यक्ति, हर जो पर्सन है उसको वो डिस्क्राइब करती है, ठीक है, वो शब्द। A word used to refer to each and every person or thing is called distributive adjective. Example के लिए लेते हैं each, every, neither, either, any, one, both, etcetera. तो जहां इसका उपयोग करके देखते हैं सेंटेंसेस में कैसे आता है। He used to call me every day, वो मुझे प्रतिदिन बुलाता है, कॉल करता है। He used to me every day, he used to call me every day, वो मुझे प्रतिदिन बुलाता है। Neither of you are allowed in this class, आप में से कोई भी इस क्लास में नहीं आ सकता, मीन उनको आज्ञा नहीं है, अनुमति नहीं है। नाइदर ऑफ यू, आप में से कोई भी, right, neither of you. I do not trust him either, मैं उस पे विश्वास नहीं करता, उनमें से विश्वास नहीं करता हूँ। आइदर, उनमें बहुत सारी चॉइस होगी, वन ऑफ द ग्रुप हो सकता है और आल द ग्रुप है, उनमें से किसी को भी, तो आइदर उसके लिए। I do not want your any advice, मैं आपकी कोई सलाह नहीं चाहता, एनी एडवाइस। तो जहां पे एवरी, नाइदर, आइदर, एनी, तो these are the distributive adjectives, understand. तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
Difference between distributive adjectives and distributive pronoun आता है हमारा ऐसे। डिस्ट्रीब्यूटिव ADJECTIVE क्या? It modifies a noun or a pronoun. जे संज्ञा या सर्वनाम को मॉडिफाई करता है, उसकी विशेषता प्रकट करता है। There is always a noun next to the distributive adjective. There is always a noun, हमेशा एक नाउन आता है next to distributive adjective, distributive adjective के आगे। जैसे ईच मैन, तो मैन जहां क्या है, नाउन है। Each man was given a pen, हर आदमी को एक पेन दिया गया, ठीक है। दूसरा आता है I write articles every day, मैं हर दिन आर्टिकल लिखता हूं। डे, डे के क्या है, डे नाउन, तो एवरी उसके बिफोर आया, राइट। तो I like neither of you, neither of you, neither जो है ये आपका डिस्ट्रीब्यूटिव ADJECTIVE है। इसी तरह से चलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन में। It is used as a subject, इसको सब्जेक्ट के रूप में इस्तेमाल करते हैं। सब्जेक्ट क्या होता है, कर्ता, डूअर, जो हम पहले लगाते हैं, ठीक है। आर ए ऑब्जेक्ट, जा एक ऑब्जेक्ट में आता है। It is used as a subject or a object. Distributive जो प्रोनाउन है ये या तो सब्जेक्ट में आता है या ऑब्जेक्ट में आता है, राइट। तो there is never a noun next to the distributive pronoun, mean कभी भी डिस्ट्रीब्यूटेड जो प्रोनाउन है वो नाउन के आगे नहीं होता है। बस जी आपको अंडरस्टैंड करना। जैसे इसकी एग्जांपल्स देखें, each of us will get a pen, हमें से हर एक को पेन मिलेगा। Each is the distributive pronoun. Give the chocolates to each, तो ये distributive pronoun each. You can drink either tea or coffee, choice दी है, तो ये भी हमारे पास आइदर जो है ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है। तो नेक्स्ट प्रॉपर ADJECTIVE क्या होता है? <clears throat> प्रॉपर ADJECTIVE किसको बोलते हैं? व्यक्तिवाचक विशेषण को। व्यक्तिवाचक विशेषण, प्रॉपर ADJECTIVE व्यक्तिवाचक विशेषण। Proper adjective originate from the proper noun. जो प्रॉपर ADJECTIVE हैं, ठीक है, जो प्रॉपर ADJECTIVE हैं वो प्रॉपर नाउन से ओरिजिनेट होते हैं। एंड लाइक प्रॉपर नाउन, और प्रॉपर नाउन की तरह ही proper adjective always begin with the capital letter. Proper जो ADJECTIVE हैं वो हमेशा कैपिटल लेटर के साथ शुरू होते हैं, उनकी शुरुआत कैपिटल लेटर से होती है। एग्जाम्पल्स के लिए ले लें, इंडिया, इंडियंस, तो कहां से हुआ? इंडिया से ओरिजिनेट हुआ।
इंडिया से क्या ओरिजिनेट हुआ? इंडियंस। रशिया से क्या हुआ? रशियंस। इटली से क्या हुआ? इटालियन। तो ये जहाँ से इनका ओरिजिनेट होता है, जैसे इंडिया से इंडियंस, रशिया से रशियन और इटली से इटालियन, तो ये इनका ओरिजिनेट जहाँ से होता है। तो हम चलते हैं इसकी एग्जाम्पल्स पर। She is an Indian person, वो एक इंडियन पर्सन है, राइट। तो सेकंड में आता है इंडियन, जहां पे आ गया हमारे पास प्रॉपर ADJECTIVE। और Chinese noodles are in the kitchen, चीनी नूडल्स रसोई घर में है, तो चीनीज जहां पे आ गया आपका, ये क्या है? चाइना, चीनीज, चाइनीज। तो ये हमारे पास आ जाता है क्या जी? प्रॉपर ADJECTIVE। चलिए नेक्स्ट और लास्ट हमारे पास आता है पोजेसिव ADJECTIVE, जिसमें ओनरशिप आती है। पोजेसिव, पोजेसिव का मतलब ही होता है ownership. Possessive adjective shows something belong to somebody. Possessive adjectives जो हैं, पोजेसिव ADJECTIVE होता क्या है? अधिकारवाचक विशेषण, अधिकारवाचक विशेषण। Possessive adjective shows something belong to somebody. Possessive adjectives बताते हैं कि कुछ चीजें जो हैं वो किस बॉडी से रिलेट करती हैं, किसके संबंध में हैं, किसकी हैं, who is the owner of that things. तो चलते हैं एग्जाम्पल पे, जैसे आती है my, your, it is, their, his, her etcetera, ये हैं ओनरशिप बताती हैं जी। माई कार, your साइकिल, ठीक है, it is table, their motorcycle bike, his car, her, जैसे जिस शब्द आते हैं इनके साथ जैसे बनते हैं हमारे पास एग्जाम्पल में लें, सेंटेंसेस में इनको यूज करके देखें तो my book is on the table, मेरी किताब मेज पर है। I think you forget your purse, मेरे विचार से आप अपना पर्स भूल गए हो, फॉरगॉट your purse. तो माई जहां पे ओनरशिप दिखाता है, my book मेरी किताब, इज ऑन द टेबल वो टेबल पे है, माई बुक, माई जहां पे ओनरशिप शो करता है, your purse, your जहां ओनरशिप शो करता है, हिज ब्रदर उसका भाई, इज वेरी हैंडसम उसका भाई बहुत सुंदर है, तो हिज ब्रदर जो है, हिज जो है that is show the ownership, ठीक है। तो हमारे पास नेक्स्ट जो है लास्ट में difference between possessive adjective and possessive pronouns इनमें आता है। पोजेसिव ADJECTIVE देखिए, it is use to show ownership and comes before a noun in the sentence.
It is used to show ownership and comes before a noun in the sentence. ये ओनरशिप बताता है, मालिकाना हक जो है, अधिकार है, ठीक है, इसको अधिकार वाचक भी कहते हैं। तो ये अधिकार बताता है कि ownership and comes before noun, और हमेशा संज्ञा के पहले आता है वाक्य में। My book is on the table, मेरी किताब मेज पर है। This is my ruler, ये मेरा रूलर है। It is their ladder, जी उनका रस्सा है, ठीक है। तो माई, दिस, देयर, तो these words show the possessive adjectives. Next चलते हैं इसका डिफरेंस में, पोजेसिव प्रोनाउंस, इनका अंतर। It is used to show ownership, ये भी ओनरशिप बताता है, अधिकार बताता है, but it does not come before a noun, परंतु ये संज्ञा के पहले नहीं आता, परंतु ये संज्ञा के पहले नहीं आता। तो it can also be used to replace noun, ये नाउन की जगह रिप्लेस करने के लिए भी इसका इस्तेमाल होता है। जैसे हम करें, this phone is yours, ये फोन तुम्हारा है। That bicycle is hers, ये बाईसाइकिल उसकी है। The ladder is theirs, रस्सा उनका है। तो जहाँ पे ये डिफरेंस आ गया between possessive adjective and possessive pronoun का। मुझे पूरी आशा है कि आप इसको अच्छी तरह से समझे होंगे, इस वीडियो में आपने अच्छी तरह से इसको समझा होगा। तो नेक्स्ट हमारे पास जी इसी लेसन में ये जो टॉपिक आज हमने लिया था इसी का इतना ही रहा। नेक्स्ट ADJECTIVE का जो सेकंड पार्ट है डिग्री ऑफ ADJECTIVES, वो हम आपके लिए अगली वीडियो में लेकर के आएंगे और बताएंगे कि डिग्री की विशेषता क्या है। जैसे बिग, बिगर, बिगर, बिगेस्ट, जैसे टाल, टालर, टालेस्ट, तो ये इसमें डिग्री कहाँ कहाँ लगती है, कंपेयर कहाँ होती है, और ये आगे इसको हम बताएंगे। तो thanks for watching, subscribe our YouTube channel, follow us on Facebook at the rate of AZAD HIGH SCHOOL, follow us on Instagram at the rate of Azad, Azad dot high.